गैज यहाँ पर कई सारे डिवाइस के लिए लेटेस 20.3.17 का अपडेट लिखल के आ चुका है जो कि एक क्लोज बीटा है और जिसे मैं फिलाल कुछ टाइम से यूज कर रहा हूँ तो इस वीडियो के अंदर मैं complete detail आपको बताने वालों कि क्या कुछ हमें इस अपडेट के अंदर नया चीन देखने को मिलता है जो कि आगे चलके Friday में हमें EU के अंदर और साथ एक कुछ टाइम बाद हमें MI रोम के अंदर चीन देखने को मिलेगा तो वीडियो के साथ फुल ब जलते इसके पहले about के पेज में और इसके all detail को चेक कर लेते हैं जैसे के में फिलाली उच कर रहा हूं रेडिम का note 7 pro कुछ अधर डिवाइस को भी सब्सक्राइब करता है k20 pro और बाके अदर दसको तो आप चेक कर लेना लिंक पदा चल जाएगा यहां पर जो MIY का 11 का build है 20. 20.3.17 लेटेस्ट बीटा इंड्राइब वर्जिन टीन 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 का सिक्यूर्टी पैच वर्जिविला में वर्जिन युच कर रहा हूं पर रिप कर यहां पर है जो को माइनस का है बैक को रहा आते हैं तो वह साथे डिटेर्स देखने को मिलते हैं जिसके अंदर कोई चेंजिंग नजल नहीं आता है तो इस वीडियो हम चेंज के बारे में बात करेंगे उनके बारे में तो लोग स्कीन के अंदर आपको टैप वैकप नोटिफिकेशन और यहां पर कैमरा और देखनी को मिलता है और जैसा कि टेलिग्राम पर बहुत जाता है जो स्क्रीन सूट कि अनिमेशन, यहां पर यहां पर दिखा हुए ज मिल चका यहां ब्यारे के लिए निको'mच जिसम नहीं desire का विखा हुए इंचेज़न देखनी कोनगा है बट आसे कुछ भी नहीं तो क्या पता हमें डेन्गों मिल जाये के अंदर यहां विण इनिमेशन देखाई नहीं त Wik यहां पर नीचे लिखाए मिलता है माइधिंग जो कि यू के रूम ने रिमूब कर दिया है और सास्याद माइड रूम ने भी जैसे आप इसे ओपेंड करके फर्स्ट टाइम यहां पर दिखाए देगा व्यू पर्चेश हिस्ट्री पहले आपने कोई थीम वगरा किया है तो वो तो सिर्फ इंडिया निउजस को मिलता है क्यों की गूगल गूगल अगरा तो फैसलिटी मिलती नहीं है चाहिना वाले में तो वह मिसिंग है और सासे इंडुए टेन जो पिल्स आता है ने बार वह भी मिसिंग है यहां पको एमाएमोवर साउंड एफेक्ट और बैक में मोवर यहां पर दिखाई नहीं देता था यह हमारे अबाउट के ओप्शन में था बट यहां में फिर से जो एड कर दिया गया है तो कई साई चीजे जो कि रिमूब करती गई थी एडिशन के सेटिंग से वह आपस एड की जा रहे है इस्पीसल फीचर में लाइट मोड यहां पर भी आपको नज़र आता है तो दो दो लाइट मोड यहां पर दिये गए हैं जो कि एक ही है बस एक मैप को आइकन देखने को मिलता है दूसरे में कुछ इस तरीकी का जो की ओल्ड टाइप का है बाकि कीड एमाय वाइल है बाकि यह साई सीचे वही मिलती है वीडिय कर सकते हो साथ से सनो मूठ के अंदर आपको डियुल रेण का एक नए ओप्सण देखनी को मिलता है यहां इसे एडिट करते हो फिक्टर को फिल्टर पर जाते हो आप कीड आउपर और यहां पर देखो कि पहले जो हमें वीडियो क्लिप देखने को मिलता है फोटो से वह हम और साथ से आते हैं डवल टैप के अंदर भी जो यह जो वीडियो का क्लिप जो हम फिला दिख पाये तो उसे हटा दिया गया है क्योंकि यह कुछ जादा ही लैग ही था आपने प्रिविएस का जो रिवीव वोच किया होगा तो आपने देखा होगा जब मैं स्काई पे टैप करता हूँ हलका से लैक करता है बट आप बिल्कुली फास्ट है आप कहीं पे भी जो किसी भी उप्सन पे मूब कर सकते हो क्योंकि यहां पर जो वीडियो किलिप था वो रिमूब कर दिया गया है और आप जो पिक्चर के रूप में से चेंज कर दिया गया है तो वाई यहां पर ड्वलैन और बगईरा जो सुनो कोई उप्सन मिल रहे थे वो सिंपल कर दिये गए हैं तो इस Friday को में पता चल दाएगा कि वीडियो के लिए रहता है या फिक चला जाता है बट इस close beta के अंदर यह चीज यह जो features रिमूब करती गई है फिलाल के लिए वहाँ पर अगर back की और बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख पाऊगी same latest वाला है बट यहाँ पर कुछ नया दिखाई देता है जैसे के recent memories जो भी picture आप recent में click करोगे वो साइचीज यहाँ पर दिखाई देगा date के हिसाब से अब कुछ इस तरी के आप पर प्रोफाइल देखनी को मिलेगा तो जो album कुछ इस तरी के दिखाई दे रहा है काफी अच्छा लग रहा है और आप देखते तो recent में single single image auto zoom हो रहा है तो काफी interesting लगा जो कि हमें gallery के अंदर देखनी को मिल जाता है और यहाँ पर एक video play का भी option दिया गया है तो आप इन सारे features को कुछ इस तरीके से recent memory के रूप में है जो create कर सकते हो जो कि भाई काफी amazing लगा gallery के अंदर नया change जो कि आप देखते हो कितना मज़दार सा awesome सा फिल दे रहा है तो इस Friday को आप सभी को wait रहेगा इस recent memory वाले features के बारे में क्योंकि मुझे पता करते हो और किक लिए जो photos से भी हो जाते हैं आप देख सकते हो यहाँ पर 22 MB का सबस का size गया है जो कि आप perfectly काम कर रहा है और यहाँ पर वीडियो रिकॉर्ट गयरा भी कर सकते हो 4K के अंदर जो कि यह फुली fixed हो जोगा है क्योंकि 4K का support हमारा remove हो गया था तो यह भी सही हो गया है और साथ-साथ हैं यहाँ पर मैंने play store को flash किया है तो अगर आप यूज करना चाहते हो कैसे यूज करना है तो वीडियो को full and watch करते रहें क्योंकि मैं यहाँ पर flashing का tips भी आपको बताने वाला हूं वह यहाँ पर play store के settings पर आते हैं तो हमारा device certified मिलता है अगर आप इसे से यूज करना चाहते हो तो बाके banking का अगरा में कोई भी issues नहीं आती है और वहीं पर अन्टूटू के बात करें score की तो यहाँ पर अन्टूटू का जो score है 197129 का है जो कि बिल्कुली काफी अच्छा है और toolbar मैंने फिलाल इस पर enable किया है तो यह तो old features हो गया है क्योंकि previous build में हमने देख लिया था यहाँ पर जितने features आ हैं काफी कमाल कर इंट्रेस्टिंग लगे साथ से calendar के अदर एक छोटा सा चीज लगा है आप देखें तो यहाँ पर 2020 मार्च तो यहाँ पर 2020 और मार्च के विच में एक हलका सा gap रहता है बाके अदर calendar के अंदर जबकि यहाँ आप ऐसा कुछ भी देखने को हमें नहीं मिलता है अगर मैं अपने दुसरे फोन के calendar को अगर सो करूं तो आप देखोए कि यहाँ पर 2020 मार्च के साथ हलका सा जो ग्राइब दिखाई दे रहा है जबकि इसके अंदर नहीं है वहाँ पर अगर मैं गलोल वाले रोंग की बात क किया है और आप काफी दा एक्साइटेड हो इस फ्राइडे को इस अपडेट को लेकर क्योंकि काफी कमाल का इंट्रेसिंग चेंज देखने को मिला है और बहुत साइची चाहिए फिक्स हो गई है वह में पर चेंज लोग के बात करें टेक बीटा टेस्ट वाला रो में जिस कोई भी चेंज लोग देने को नहीं मिलता है तो यह तो चेंज लोग हमें फ्राइडे को ही पता चल पाएगा तो आज के लिए इतना ही अब